हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपका GTU का CONVOCATION का जो फॉर्म है वो कैसे फिलअप करना है और पेमेंट में बहुत सारे स्टूडेंट को बहुत दिक्कत होती है, जैसे कि पेमेंट कट हो जाता है लेकिन आपका सक्सेसफुल नहीं दिखाता है, कैसे पेमेंट करना है, क्या करना है। तो बहुत सारे हम कंक्लूजन आज लेके आए। पेमेंट जब कट हो जाता है आपका और आपका पेड नहीं दिखाता है तो आपको क्या करना है वो आपको हम लास्ट में बताएँगे वीडियो के अंत में। आज हम CONVOCATION 10 GTU का जो 10वां CONVOCATION है वो उसका फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो हम आपको बताएँगे। तो पहले आपको student dot G T U dot A C dot in पे जाके स्टूडेंट पोर्टल पे अपना एनरोलमेंट नंबर डालना है। एनरोलमेंट नंबर के साथ आपको आपका पासवर्ड डाल देना है। अभी ये सबके पास आपको याद ही है कि क्या करना है, कि ये सबको लॉगिन करना अभी पता चल गया। अगर आपको लॉगिन में कोई दिक्कत हो रही है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दी है कि लॉगिन में अगर प्रॉब्लम होती है तो क्या करना है और कैसे करना है, तो आप आई बटन में जाके क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने डिटेल डाल दी है और डिटेल के बाद यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे CONVOCATION लिखा हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे CONVOCATION लिखा है, वो CONVOCATION पे जाके क्लिक करना है। बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो ये सर्टिफिकेट रिक्वेस्ट में जाते हैं, यहाँ पे नहीं जाना है, आपको CONVOCATION में जाना है। आपको यहाँ पे दिखा है application for GTU tenth annual CONVOCATION और उसकी LAST DATE जो है वो है 15 दिसंबर, राइट। यहाँ पे सब डिटेल दिया है, ये डिटेल आपको एक बार केयरफुली पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और जैसे आप टर्म एंड कंडीशन सब एक्सेप्ट कर लोगे, apply for degree diploma certificate. अभी हम डिप्लोमा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पे डिप्लोमा, अगर आपको डिग्री के लिए भी आप कर सकते हो। अगर आपको ये चेंज फोटो करनी है तो आपको चेंज पे जाके आपके ब्राउज़र में जाके, अ, फ़ोटो फिलअप कर देनी है। और अगर फ़ोटो अपलोड नहीं करनी है तो आप चलेगा। अगर फ़ोटो आप अपलोड करते हो तो क्या करना है कि अगर आपकी फ़ोटो अपलोड हो चुकी है फिर आपको अपनी कॉलेज में जो भी GTU का लॉगिन आईडी पासवर्ड जिसके पास होता है उसको इन्फॉर्म करना है कि मैंने फ़ोटो अपलोड की है, तो आप कृपया करके उनको चेंज करें। उनके पास ही अथॉरिटी होती है, बाकी कोई किसी के पास अथॉरिटी नहीं है, तो आप वहाँ पे जाके चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पे आपका जो सीजीपीए है वो देख लेना है और आपका ये जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वो है, यहाँ पे आपको वो एड्रेस डालना है जो एड्रेस पे आपका CONVOCATION के बाद जो सर्टिफिकेट है वो घर पे आएगा, वो एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है। सेकंड थिंग है जो आपको अपना नाम परफेक्टली देख लेना है कि प्रॉपर है कि नहीं, और वो नाम देखने के बाद ही आपको डिटेल फिलअप करनी है।
तो यहाँ पे मैं अपना एड्रेस डाल देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना एड्रेस सब डाल दिया है। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पे I agree कर लेना है और I agree करने के बाद अगर आपके पास आधार नंबर है तो यहाँ पे आपको प्रॉपरली आधार कार्ड नंबर डालना है, राइट। यहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर आपका प्रॉपरली डाल देना है। उसके बाद आपको अप्लाई करना है। जिसके पास भी आधार कार्ड नहीं होता है वो एक बार चेक कर लेना, क्योंकि विदाउट आधार कार्ड आपका कितनी बार नहीं होगा। ये मैंडेटरी नहीं है तो चलेगा, मैंडेटरी होता तो आपका नहीं चलेगा। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो डाल दो, नहीं है तो चलेगा। मैंडेटरी कुछ भी नहीं है आधार कार्ड में। तो यहाँ पे मैं अभी आधार कार्ड की डिटेल नहीं डाल रहा हूँ और डायरेक्ट आगे जाना हूँ। यहाँ पे आगे जाता हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन है वांट टू बी एल्यूमिनी। इसका मतलब क्या है कि जब भी भी एल्यूमिनी होगी यानी कि CONVOCATION होगा GTU का, तब आपको वहाँ पे अटेंड करना है कि नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे वांट टू एल्यूमिनी करते हो तो उसका मतलब है कि आप GTU में जब भी CONVOCATION होगा चांदखेड़ा, आप वहाँ पे जाओगे और अटेंड करोगे और वो जो ब्लैक कलर की टोपी और वो सब पहन के। लेकिन वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं GTU में और उसके आपको एक्स्ट्रा टू हंड्रेड रुपीज़ पे करने। तो जो स्टूडेंट है जिनको एल्यूमिनी में नहीं जाना है और अपने सर्टिफिकेट से ही अपने सर्टिफिकेट लेना है तो वो यहाँ पे टिक मार्क नहीं करेंगे। ये बात आपको ध्यान रखनी है, यहाँ पे टिक मार्क नहीं करेंगे। अगर आपको वहाँ पे जाना है और सब अटेंड करना है तो आपको यहाँ पे टिक मार्क करना है और आपको वहाँ पे अटेंड करना पड़ेगा। लेकिन जो आउट ऑफ स्टेट है या फिर कोई काम में बिजी है ड्यू टू कोरोना आपको नहीं जाना है तो आप यहाँ पे टिक मत करना और जन यहाँ पे एग्री करके generate form and make payment. अभी पेमेंट में बहुत सारे ऑप्शन हैं। जब भी आप पेमेंट करते हो तो आप अपना नेम और सब देख लेना एक बार। थ्री हंड्रेड रुपीज़ होते हैं इसके, तो आपको पेमेंट करने हुए डिप्लोमा के लिए थ्री हंड्रेड रुपीज़। अभी जब भी पेमेंट करते हो तो एक नेट बैंकिंग से पेमेंट करो, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर आप डेबिट कार्ड से करते हो तो रुपे में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, एज वेल एज आपका वीज़ा में भी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, मास्टर कार्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। जनरली मैं क्या करता हूँ कि मैं अपना जो भी पेमेंट है GTU का जो भी पेमेंट है वो नेट बैंकिंग से करता हूँ। तो नेट बैंकिंग से क्या होता है कि जब भी आप नेट बैंकिंग से पेमेंट करोगे तो आपका पेमेंट सेफ रहेगा, एज वेल एज आपका पेमेंट रिजेक्ट होने के चांसेस ज़ीरो है। डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हो तो रिजेक्ट होने के चांसेस हैं। आप पेमेंट करते हो सक्सेस का मैसेज आ जाएगा और सक्सेस का मैसेज आने के बाद बैक टू एप्लीकेशन जाना है, जिससे आपका ये फॉर्म जनरेट हो जाएगा। मैंने पेमेंट अपना नेट बैंकिंग से किया था जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी। आप भी अपना पेमेंट नेट बैंकिंग से कर सकते हो। अगर आप कार्ड से करते हो तो वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड से कर करते हो, और रुपे कार्ड से अगर करना है तो आपको केयरफुली करना है। अगर पेमेंट कट जाता है आपका और फिर आप सक्सेस फेलियर लिख के नहीं आता है तो आप वेट करना। अगर 24 आवर में आपका पेमेंट नहीं दिखा रहा है तो आप ट्रांजेक्शन में जाना, आपके पास ट्रांजेक्शन है यहाँ पे तो ट्रांजेक्शन में आप जैसे ही जाओगे आपका ट्रांजेक्शन हो चुका है कि नहीं आप देख पाओगे। ट्रांजेक्शन का ऑप्शन रहता है सर्टिफिकेट और सब में, तो आपको ट्रांजेक्शन का देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। और CONVOCATION में जाके अगर आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है तो आप एग्री करोगे, और जैसे ही आप एग्री करोगे तो वापस वही फॉर्म खुलेगा, नई ऑप्शन फिलअप करने का नहीं आएगा। अगर 24 आवर में पेमेंट फेलियर ही दिखा रहा है तो आप क्वेरी अंडरस्कोर करके जो ईमेल एड्रेस है उस पर आप अपना मेल कर दो और आप फिर से पेमेंट कर सकते हो। अगर कोई भी प्रॉब्लम है पेमेंट रिलेटेड तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हो, मैसेज करोगे तो आपको रिप्लाई दे दूंगा, मेल करोगे तो भी रिप्लाई दे दूंगा और कमेंट करोगे तो भी रिप्लाई दे दूंगा। विद इन अ थर्टी मिनट या वन आवर में आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और भी कोई दिक्कत है तो आप मुझे बताइए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching with this video.